रतिया में गंदगी का अंबार। एक तरफ तो सरकार आए दिन स्वच्छता अभियान चलाती है, दूसरी तरफ रतिया की ये तस्वीरें कुछ और ही कहती हैं। जी हां, गंदगी के ढेर ने यहां लोगों की आफत को बढ़ा दिया है। आखिर क्या है पूरा मामला, इस रिपोर्ट के जरिए आपको हम दिखाते भी हैं और समझाते भी हैं।
इन तस्वीरों को देखिए, यहाँ दूर दूर तक आपको सड़कों पर केवल गंदगी ही नजर आ रही होगी। गंदगी के कारण ही यहाँ के लोगों को काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इस गंदगी को देखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा है कि ये शहर की सड़क है, बल्कि ऐसा लग रहा है कि ये कोई कूड़े की ढेर हो।
एक तरफ तो स्कूल है, गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी स्कूल, और दूसरी तरफ मंदिर और प्लेग्राउंड है और गुरुद्वारा साहब है और साथ में कॉलोनी है। लेकिन गंदगी के जो ढेर हैं वो दिन प्रतिदिन बढ़ रहे हैं, जिसके कारण बीमारियां फैल रही हैं, मच्छर फैल रहे हैं। लेकिन नगर पालिका कई बार इसके बारे में अवगत भी करवा दिया गया, लेकिन ना तो जो उन्होंने वैन लगा रखे वो आ रही है और ना ही नगर पालिका कर्मचारी आ रहे हैं। ये पता नहीं है भी जो पैसा आ रहा है सरकार की तरफ से वो कहाँ लग रहा है। प्रशासन को कई बार इसके बारे में चेताया गया है और खबरें भी लग चुकी हैं, लेकिन आज तक उसकी कोई सुध-बुध नहीं ले रहा है।
शहर में जगह जगह लगे कूड़े के ढेर से सफाई व्यवस्था चरमराई हुई है और लोगों में भी गंदगी को लेकर भारी रोष है। शहर के गर्ल्स स्कूल, मंदिर और गुरुद्वारे के आगे लगे इस गंदगी के अंबार से लोगों को इतनी दिक्कत हो रही है कि गुस्साए लोगों ने यहां तक कह दिया कि समाधान नहीं हुआ तो बड़ा आंदोलन करेंगे।
ਰਤੀਆ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਨਗਰਪਾਲਿਕਾ ਦਾ ਰੋਲ ਹੈਗਾ, ਨਗਰਪਾਲਿਕਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਟੈਕਸ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਸਫਾਈ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਕਿ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫਾਈ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਵੀ ਘੁਮਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਰਾਹੀਂ ਇਹ ਆਪਣਾ ਕੂੜਾ ਕਰਕਟ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਆ। ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਕਿਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਥਾਵਾਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਕੂੜਾ ਹੈ, ਉਸ ਕੂੜੇ ਨੂੰ ਚੱਕਣ ਦੇ ਲਈ ਜਾਂ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਝਾੜੂ ਮਾਰਨ ਦੇ ਲਈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸਫਾਈ ਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਵਿਵਸਥਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਵਿਗੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਕੂੜੇ ਦੇ ਢੇਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ। ਅਸੀਂ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੰਗ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਗਰ ਪਾਲਿਕਾ ਤੋਂ ਕਿ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਵੱਛ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨਾਅਰਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਸਵੱਛ ਭਾਰਤ ਦਾ, ਤੇ ਰਤੀਆ ਵੀ ਉਸੇ ਭਾਰਤ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਰਟ ਹੈ। ਰਤੀਏ ਨੂੰ ਵੀ ਸਵੱਛ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ।
वहीं मामले में नगरपालिका सचिव का कहना है कि लापरवाही करने वालों पर सख्त से सख्त कठोर कदम उठाएंगे।
शहर में सफाई व्यवस्था का बुरा हाल है, कई कई दिन कूड़ा नहीं उठाया जाता, लोगों में भारी रोष देखने को मिला नगर पालिका के प्रति।
अभी तो कोई मैंने मौका निरीक्षण किया है और सर ठेकेदार को भी और हमारे सफाई कर्मचारियों को भी सख्त निर्देश दिए हैं। सारे डंपिंग जो पॉइंट्स हैं उनको क्लीन करवा दिए गए।
रतिया में नगरपालिका अधिकारियों और ठेकेदारों की लापरवाही स्वच्छ भारत के सपनों को तार तार कर रही है। रतिया की ये तस्वीरें स्वच्छता अभियान को ठेंगा दिखा रही हैं। अब देखना ये होगा कि यहाँ के लोगों को कब और कैसे राहत मिलेगी, क्योंकि बीमारियों का खतरा यहाँ के लोगों को सता रही है। Har Khabar के लिए रतिया से अशोक ग्रोवर की रिपोर्ट।